आज हम बनाएंगे टी टाइम केक वह भी आटे से चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी हमने लिया एक बोल इसके अंदर आटा हम सारे इंग्रेडियंट को चान के डालेंगे जितने भी ड्राइं ग्रेडियंट से हमारे तो हम आटे को चान लेंगे साथ में एट कर देंगे कुकोवा पाउडर बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा नमक कॉर्ण फ्लोर हम सारे इंग्रेडियंट चान के डाल रहे हैं एक बनाने के लिए सबसे में स्टेप हैगे इन सारे ड्राइ इंग्रेडियंट को हम स्पैंचुला की हेल्प से मिक्स करेंगे अब हम इसके अंदर वेट इंग्रेडियंट आड करेंगे विनिगर गर्म पानी और अच्छे से ड्राइ इंग्रेडियंट और वेट इंग्रेडियंट को अच्छे से मिक्स करेंगे यह देखिए हमारा बैटर बनके रेडि हो गया है इसकी कंसिस्टेंसी हम इसे करेंगे बेग तो हमने लिया है अपना टीन इसे हम ओईल से ग्रीज करेंगे हमने इसके अंदर बटर पेपर भी अच्छे से लगा लिया है अब हमने बैटर को इसके अंदर डाल देंगे इसे हम एक से दो बार इस तरीके से टैप कर लेंगे अब हम इसे बेग करेंगे 180 डिग्री पे 40-45 मिनट्स आप चाहिए तो इसे कड़ाई में भी बेग कर सकते हैं 40-45 मिनट्स लो फ्लेम पे हमारा केक बेख हो गया है यह देखिए हम इसे तूटपिक से चेक करेंगे हमारी तूटपिक में जरा सा भी केक नहीं लगा है मतलब हमारा केक अच्छे से बेख हो चुका है अब हम इसे ठीन से बाहर निकालेंगे देखिए कितने एज़ी है तीन से बाहर आ गया है बट्र पिपर निकाल लेंगे देखिए कितना सॉफ्ट बन के रेडी हुआ है और कितने एज़ी बन गया है अब इसे कट करेंगे देखिए कितने सॉफ्ट ली कट हो रहा है आप चाहिए तो इस केक को क्रीम से डेकोरेट भी कर सकते हैं तेस्ट में यह काफी टेस्टी लगेगा बिल्कुल ने लगेगा कि आटे से बना हुआ केक है देखिए देखने में भी काफी डिलिश्यस लग रहा बहुत सॉफ्ट है हमारा टी टाइम केक बनके बिल्कुल रेडी हो गया है अगर आपको मारी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें शियर करें हमारे चानल को सब्सक्राइब करें कमेंट करके बताएं आपको मारी वीडियो कैसी लगी अबहुत से अच्छी अपको पनकेस अच्छी लगती हो मारी याराङश